नमस्कार दोस्तों, मैं कपिल चारण, विख्याता राजनीति विज्ञान, आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं मेरे अपने चैनल RPSC only में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि RAS mains जो मार्च में एग्जाम हुए थे उनका जो Result है कब तक आ सकता है। इसको लेकर हम पहले जो कुछ आरएस अधिकारी लगे हुए हैं वर्तमान में उनके अनुमानों की बात करेंगे, न्यूज़ चैनल के ट्वीट की बात करेंगे, उसके बाद मैं अपने अनुमान के बारे में आपसे बात करूंगा। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं सुरेश पुरोहित सर की, जो वर्तमान में आरएस अधिकारी हैं। आ, उनका ये अनुमान है, उन्होंने ये पोस्ट डाला था अपने टेलीग्राम चैनल पे कि आरएस जो मेंस का Result है वो 10 जून तक आ सकता है। ऐसा उन्होंने इस आधार पे कहा था कि उनकी जो ट्रेनिंग चल रही है उसमें जो आर RPSC के संबंधित ऑफिशियल्स आए थे उन्होंने इस संबंध में ऐसा कुछ हिंट दिया था, डायरेक्टली कुछ नहीं कहा था, हिंट दिया था। इस आधार पर सुरेश पुरोहित सर ने इस बात की आ, जो सूचना दी थी। उसके बाद दोस्तों न्यूज़ एटीन राजस्थान का एक ट्वीट आता है जिसमें ये आ, कहा गया है कि RAS mains की जो कॉपीज है उनकी स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है, यानी कंप्यूटर के थ्रू चेक हो रही है तो स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है। अभी तक कॉपी चेक करने का कार्य शुरू नहीं हुआ है, जल्द ही शुरू हो जाएगा। उसको लेकर अब एक और भी ट्वीट का स्क्रीनशॉट वायरल होता है, इसमें इसको रिप्लाई दिया जाता है राजकुमारी गुर्जर के द्वारा, जो आरपीएससी मेंबर हैं। वो अलग कहानी, उसकी वैधता की पुष्टि अभी तक नहीं की जा सकी है। इसके अलावा दोस्तों एक और आरएस अधिकारी हैं शेखर शर्मा, जो पिछली भर्ती में सेलेक्टेड हैं, उनकी भी जो अंडर ट्रेनिंग चल रहे हैं अभी, तो वहाँ से भी उनको जो सूचना मिली उसके अनुसार भी यही है कि स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है और कॉपी चेक शुरू ही हुई है। इस बार आरपीएससी दोस्तों काफ़ी गोपनीयता बरत रही है, तो ये जितने भी आरएस अधिकारी लगे हुए हैं या जो न्यूज़ चैनल्स हैं वो अभी तक जो भी लगा रहे हैं वो एक अनुमान है, और मैं भी जो अब इस वीडियो में आपको बताऊंगा वो अनुमान ही है। तो दोस्तों व्यक्तिगत रूप से मुझे ये लगता है कि RAS mains का जो Result है वो जून के जो लास्ट वीक है, जून के अंतिम सप्ताह, जून के लास्ट वीक से लगाकर जुलाई का जो प्रथम पखवाड़ा है उसके मध्य RAS mains का जो Result है वो आने की संभावना मुझे लगती है। कम से कम जून लास्ट का समय लगेगा और जुलाई का फर्स्ट वीक है उस तक या जो सेकंड वीक है उस तक हंड्रेड परसेंट Result आने की उम्मीद है, ये ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है। बाकी आरपीएससी इस बार काफ़ी गोपनीयता बरत रही है, बरतनी भी चाहिए, तो जितने भी हैं अनुमान लगा सकते हैं, एग्जैक्ट आपको कोई इस बारे में सूचना नहीं दे सकता। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।